उत्तरप्रदेश के बहराईच पोहँचे सपाध्यक्स अखिलेश यादव ने भाजपा सरकार को जम कर निसाने पड़ लिया उन्होंने कहा कि यह चुनाओ बाबा साहे भीमराव अमबेडकर जी के सपने को बचाने का है यह चुनाओ आजादी बचाने का और सविधान बचाने का है आगिनी वीर योजना पर भी सरकार को घेरा है सुनिए अखिलेश यादव ने क्या परमुक बाते बहराईच में कही देखा चंडीगण में किस तरीके से बहिमानी हो रही थी किस तरीके से बोट की लूट हो रही थी यह भाती जनता पार्टी कोई दल नहीं है राजने थे यह ग्रो है ग्रो इस देश का नौजमान भारत देश को और उत्तर प्रदेश को बनाना चाहता है अगर वो सपने पूरा करना चाहता है तो उसको नौपी रोजगार मिले समय पर वरना उनकी जो छमता है जो उनकी इनर्जी है वो वेस्ट हो रही है सोचो अगर हम दुनिया में यह मानें कि सबसे ही युवा देश भारत है और एक दिन ऐसा आएगा जब इनके हाद में नौकी रोजगार नहीं होगी इनके उमर जब बढ़ जाएगी तो भी तो हमारे देश और समाज के सामने समस्था खड़ी होगी इस सरकार की नियत कभी नहीं रही कि नौजमान अपना भविस्थ बनाए क्या अगनीवीर जैसी टेंपरी नौकली ये सरकार दे रही आप देखिये इनके भाषन हर भाषन में भारत माता की जैह हो बिना भारत माता की जैके न बहाएगिनका भाषन शुरू होता है और नहीं, इनका भाषन खतम ह घोता है और ऐसे लोगों ने अगनी वीर जैसे टेम्परिरी नोक्री क्या टेंफरी नोक्री से हमारे नौजमानों को बढ़ ली पेनने का सपना और पूरा हो रहा है उससे पहले भी जब काले कानून को लेकर किसान बैटे थे 800 से ज़्यादे किसानों की जान गई थी और अफिर जान जा रही है इन्हें कोई परवा नहीं है इन्हें केवल परवा आपने बोट की है बोट के लिए भारदी इन्तापार्डी कोई भी जूड बोल सकती है